हलो दोस्तो नमस्कार में विजय पूनिया और आप देख रहे हैं विजय एजुकेसन आज हम बात करने आए हैं उत्राखंड BAC Nursing के बारे में उत्राखंड से BAC nursing course कैसे करें उत्राखंड में BAC nursing के admission form कब आएंगे कौन सी university है जो admission form जारी करती है Online form कैसे और कब तक बरा जायेगा और admission के लिए जो entrance exam होगा उसका paper pattern क्या रहेगा कैसे तयारी करें किस प्रकार से हमें government college में admission मिलेगा इन सभी मुद्दों पर मैं आपको detail information देने वाला हूँ सबसे पहले बच्चों मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि उत्राखंड के अंदर एक university है और उसका नाम है ये हैम वती नंदन बहुगुणा उत्राखंड medical educational university देहरादून ये बच्चों जो university है ये university बीए सी नर्सिंग कोर्स करवाती है कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि आपको हैम वती नंदन बहुगुणा medical university के द्वारा ही जब online form निकलेगा दो वो apply करना पड़ेगा यहाँ पर online form का link आएगा अभी तक बच्चों देखिएगा जो 2023 सेशन के लिए जो entrance exam हुआ था उसका link है 2024 का अभी link नहीं आया है बहुत ही जल्द बच्चों यहाँ पर 2024 के लिए link आएगा और यहाँ पर यहाँ पर form भरने के लिए registration के लिए आपको option दिखेगा किलियर बात बिल्कुल किलियर है अब हम बात करेंगे कि भाई उत्रा खंड में BSC nursing course कौन कर सकता है यह में previous year की जो मेरे दोस्तों पूरी विवरनी का है जो प्रोस्पेक्ट है वो आपको दिखा रहा हूँ सबसे पहले आऊंगा website पे किस website पे forum भरा जाएगा यह website नौट करिएगा www.hnbu.ac.in इस website पे आपके form भरे जाएंगे किलियर हैं बिल्कुल किलियर हैं अब BSC nursing का form कौन भर सकता है सबसे पहले हम बात करेंगे योग्यता की कि सर कौन भर पाएगा form कौन यह exam दे सकता है मैं सबी मुद्दों पर बात करने वाला हूँ सबसे पहला point form कौन भर सकता है देखो बिटा BSC nursing जो है यह 4 वर्स का degree course है आप सभी को पता है यह जो course है यह 4 वर्स ही यह course है और यह course 12 बायों के student कर सकते हैं लडके और लडकियां दोनों ही इसमें admission ले सकते हैं boys भी और girls भी किलियर बात है अब उत्राकंड में BSC nursing का जो form निकलेगा उस form को all over India का कोई भी student अपलाई कर सकता है आप खुद भी देख सकते हो देखो उत्राकंड BSC nursing या जितने भी nursing परवेश परिक्षा के form है इसमें अब्यरती भारत का नागरिक होना चाहिए यानि all over India का कोई भी बच्चा इस form को अपलाई कर सकता है फिर बात करते हैं आयू सिमा की नियूनतम आयू सिमा 17 और अधिकतम आयू सिमा 35 ये बच्चो एज क्राइटेरिया है आपका है ना तो आपकी एज जो है वो 17 से लेकर के और 35 के बीच में होनी चाहिए है ना minimum age 17 इसका मतलब जिनकी date of birth जिनकी date of birth 2007 है वो अपलाई कर सकते है है ना या जिनकी 2006, 5, 4, 3, 2 यानि 7 से कम है वो भी अपलाई कर सकते हैं लेकिन जिनकी date of birth 2008 है जिनकी date of birth क्या है बिटा 2008 है या 2009 जनमतिती है वो 2024 का form नहीं बर सकते ये बात आप याद रखना जिनकी date of birth 2008 है या इससे उपर है वो 2024 का form नहीं बर सकते और जिनकी date of birth बिटा 2007 या 2007 से कम है वो इस बार 2024 के लिए HNBU यानि एमवती नंदन बहुगुणा मेडिकल यूनिवर्सिटी के द्वारा BAC नर्सिंग का form लगा सकते हैं अब बात यह है कि sir admission कैसे होगा जो बच्चे अभी 12 में पढ़ रहे हैं वो भी form apply कर सकते हैं admission के लिए बेटा entrance exam लगेगा admission के लिए परवेस परिक्षा होगी है ना क्या होगा entrance exam होगा आपको एक परवेस परिक्षा देनी पड़ेगी बेटा है ना और वो परवेस परिक्षा के center कहां पे रह रहेगा वो मैं आपको दिखा रहा हूं मतलब direct admission नहीं होगा आपको एक exam देना पड़ेगा देखिएगा मैं आपको दिखाता हूं है ना अब आप एक बार देखिए यहां पे इन्हों ने लिखा है कि भाई कौन forum लगा सकता है तो जिस बच्चे के बारवी में biology subject है वो forum ब देखिए नहीं है वो भी forum बर सकते हैं अगर बिटा आपने 12 उत्राखंड से की है तो भी form बर सकते हो और अगर आप उत्राखंड के हो और आपने 12 कहीं दूसरे state से किए किसी दूसरे board से किए तो भी आप form apply कर सकते हो ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी इसके बाद में इसके बाद में हम आगे चल रहे हैं इसके बाद में मैं कुछ चीजें और है जो देखिया NIOS board से जिन्होंने 10 प्लस 2 bio से की है वो भी form बर सकते हैं अगर किसी ने open board से 12th किया है वो भी form लगा सकता है जिन बच्चों ने exam दे दिया है जिनके अभी 12th के exam हो चुके हैं वो भी form बर सकते हैं अगर आपका result नहीं भी आया है तो भी आप form लगा सकते हैं है ना? बिल्कुल जी अब बच्चों इसके बाद में इस बार जो आपका entrance exam होगा बच्चा ये नए NCRT के syllabus के according होगा है ना? बिल्कुल जी अब देखिएगा अब हम बात करेंगे कि सर जो हमारा paper लगेगा उस paper का pattern क्या रहेगा? ठीक है? जो entrance exam लगेगा उसका pattern क्या रहेगा? देखो बिटा ये आपका paper pattern रहने वाला है आपके physics के 20, chemistry के 20, bio के 20 English के 20 और nursing aptitude के 20 total 100 यानि 100 क्यूसन पूछे जाएंगे बिटा आपका जो paper है वो Hindi और English दोनों माध्यम में होगा paper आपका Hindi और English बिटा दोनों माध्यम में होने वाला है ये देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है clearly आप पड़ पा रहे होंगे परतेक पाठे करम के प्रशन पत्र में 100 प्रशन होंगे ठीक है बिटा और देखिएगा परतेक क्यूसन एक नंबर का होगा exam दो गंटे का होगा है ना? और पेपर कैसा होगा बिटा? objective होगा परतेक सही उत्तर पे एक अंग गलत उत्तर नहीं देने पर या कई विकल्प को एक साथ चैन करने पर सुनियाग यानि negative marking नहीं होगी बिटा negative marking नहीं होगी देखो रिनात्मक अंग की पदती लागू नहीं है पेपर, Hindi, English दोनों भासाओं में बनाई जाएंगे तो पेपर आपका दोनों मीडियम में होगा बिटा ठीक है की नहीं? बिल्कुल जी तो दोनों मीडियम में आपका पेपर लगेगा और जब भी एग्जाम देने जाओगे ता आपको एक गंटे पहले सेंटर पे पहुंचना है अब एग्जाम कहां कहां पे होगा देहरादून, गडवाल, नई, टीहरी, गोपेश्वर, हरीद्वार, हल्दवानी, पितोरागड, अल्मोडा और उत्तरकांसी ये एक्जाम सेंटर बनाए गए हैं, इस बार बिटा सेंटर बदल भी सकते हैं, थोड़े बड़ भी сकते हैं, ठीक है न, तो ये आपके एक्जामीनेशन क्या है बिटा, सेंटर है ठीक है कि नहीं बिल्कुल जी इतनी बात सभी के समझ में आ गई क्या बिल्कुल समझ आ गई अब बात है फोरम कब आएंगे और एक्जाम कब होगा देखो बेटा अगर हम फोरम की बात करें तो उत्राकंड में बीएसी नर्सिंग एंट्रेंस एक्जाम के लिए जो फोरम है वो आपके आएंगे अप्रेल में है ना अप्रेल में आपके बिटा दो अजार चोबीस के लिए फोरम बरे जाएंगे और एंट्रेंस एक्जाम कब होगा परवेस परिक्सा कब होगी तो परवेस परिक्सा बिटा या तो जून लस्ट में होगी और या कब लगेगी जुला आये थे बिटा और जून के अंदर आपके एक्जाम की डेट आई थी फिसली बार तो बहुत सारे राजियों में बिटा एक्जाम आगे बढ़ाए गए थे एक्जाम की डेटें बदली थी बहुत सारे राजियों में है ना तो इस बार जून या जुलाई में आपके जो हैं व होगा 11th plus 12th है ना 11th और 12th से क्यूसन आएंगे physics chemistry bio के ओके और English जो है बिटा English जो है English में ज्यादा तर 10th level की और 12th level की जो grammar है वो पूछी जाएगी बिटा ज्यादा तर क्यूसन grammar के होंगे कुछ unseen पे से इससे भी क्यूसन पूछे जाएंगे nursing aptitude जो nursing aptitude है ने विटा nursing aptitude के अंदर hospital से समंदित रोगों के बारे में कुछ hospital में जो उपकरन काम में लेते हैं उनके बारे में है ना स्वास्ते के बारे में fast aid के बारे में इस तरह के क्यूसन आते हैं हम लोग विजे education पे सारी चीजें बच्चों आपको पढ़ाते हैं मेरा सभी बच्चों से निवेदन है कि यह paper pattern आपको follow करना है यह सारे subject है जो आपके पूछे जाएंगे ठीक है न और आप सब विजे education एप से जुड़िएगा विजे education एप में बिटा हम उत्राखंड बीएसी nursing entrance exam की complete preparation करवा रहे हैं यह मैं आपको कहना चाता हूँ अगर आप उत्राखंड के government college से बीएसी nursing करना चाते हैं या top private college में बीएसी nursing करना चाते हैं तो आप तुरंट entrance exam की preparation start कर दीजिए बाकी बच्चों हम complete preparation एप में करवा रहे हैं आप course कैसे join कर सकते हैं पहला तरीका screen पे जो number दिख रहे हैं बिटा इन number पे आप whatsapp message करिए अपना नाम और जिस number पे आपको piece लग रही है अभी ठीक है ना बिलकुल जी अब दूसरी दूसरी बात है आप खुद एप में जा करके विजय education एप में जाईए अपना number डालिए और फिर आप ब्रमास्तर बेच पे क्लिक करोगे तो नीचे I am interested लिखावाएगा बिटा आई एम interested पे क्लिक करोगे तो payment का link आपके whatsapp नंबर पे और आपके inbox में आ जाएगा और जैसे इस link पे क्लिक करोगे तो आपको payment का option मिल जाएगा और आप खुझ से payment करके भी अपना बेच चालू कर पाओगे तो आप खुझ से payment करके भी बेच चालू कर सकते हो आप किसी और से payment विजवाना चाते हो तो इस्क्रीन पे जो number दिख रहे है ना बिटा इन नमरों पे आप phone पे या Google पे या आप ATM डलवा सकते हो है ना बिलकुल जी एप के अंदर जा करके भी अपना बेच चालू कर सकते हो या VijayEducation.com नाम से हमारी website है बिटा उस website पर भी आप पहले course भाय करके फिर एप में जाके login कर सकते हो आप website से भी class देख सकते हो अपने laptop में अपने टेब में अपने computer में और आप mobile के अंदर एप से भी class देख सकते हो हमने सारे option दे रखे हैं इंदी medium के बच्चों को इंदी में English medium के बच्चों को हम English में पढ़ा रहे हैं हम सारे subject पढ़ा रहे हैं बटा हम proper test ले रहे हैं हम live class से दे रहे हैं परते class की recording app में save रहेगी not safe में save रहेंगे DPP मिलेगी chapter wise बहुत सारे question करवाएंगे selective जैसे exam में पूछे जाते हैं बटा हैना बहुत शानदार और next level की तयारी करवाएंगे उत्राखंड के अंदर 2022-2023 में बहुत बड़ी संक्या में विद्यारती विजय education से पढ़ने के बाद चैनित हुए select हुए मुझे बरोसा है कि 2024 के अंदर उत्राखंड के प्रतेक government college की 50% से भी ज़्यादा सीटों पर हमारे विजय education से पढ़ने वाले बच्चे चाहे नहीं तो करके जाएंगे मैं आप सब को शुब कामना देना चाहता हूँ कि आपका selection हो BAC nursing बहुत अच्छा course है 12th बायों के बच्चे इसका फोरम जर दीजिएगा ठीक है बिल्कुल जी तो ये पूरी जानकारी थी जो कि मैंने आपको बता दी है आज के लिए बच्चों इतना ही और कुछ बच्चे मेरे से college के बारे में पूछ रहे हैं तो बिटा मैं college भी आपको दिखा देता हूँ देखिएगा ये आपके उत्राखंड के बिटा college है आप देखो देखें ये उत्राखंड के college है उत्राखंड में private college भी बहुत है और उत्राखंड में बिटा government college भी बहुत है जैसे कि ये आपका अलमोडा के अंदर government college है ये आपका टीरी में government college है ये पोड़ी गडवाल में government college है ये आपका नेनी ताल अल्दवाली म के लिए बुक्स मंगवाना चाहते हो तो विजे एजुकेशन जो है उत्राखंड बीसी नर्सिंग के लिए एक बुक्स भी तयार कर चुका है जिसमें चैप्टर वाइज इंदी और इंग्लीज दोनों में क्यूसन भी आपको मिल जाएंगे नर्सिंग एप्टिट्यूड के के फिजिक्स केमस्ट्य और बायो के अगर आप ये बुक्स ओडर करना चाते हो तो आप जो है विजे एजुकेशन.com वेबसाइट पर जाकर भी ओडर कर सकते हो या आप बेटा विजे एजुकेशन एप में जाके बुक्स ओडर कर सकते हो या बुक्स की एक अलग help line है हमारी बचा उस help line पे आप whatsapp message करिए अपना address भेजिए ठीक है इस books के 299 रुपे प्राइज है ठीक है आप इसे अपने घर तक मंगवा सकते हो साथ दिनों में ये books आपके घर तक आ जाएगी आज के लिए बच्चो इतना ही thank you so much जै हिंद और वंदे मात्रम thank you